शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। खापरखेड़ा क्षेत्र में रोहना गांव एवं अधिकांश परिसर में शनिवार को नदी में बाढ़ आई। इस बाढ़ में महापूर से खेतों में पानी घुसने से फसलें चौपट हो गई है। इस साल किसान चिंताग्रस्त हुए हैं। प्रातः तीन चार बजे के दरमियान कन्हान नदी की बाढ़ धीरे धीरे खेतों में पानी में घुसने लगी। सवेरे सात आठ बजे तक नदी किनारे एवं आजू बाजू के खेतों की फसलें पूरी डूब जाने की जानकारी सूत्रों ने दी। कन्हान नदी के महापूर का पानी अब करीबन छह से सात फीट तक पहुंच गया है। कुछ खेतों की फसलें पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हुई है। परिसर में अधिकतर किसानों ने तुअर, सोयाबीन, कपास लगवाया। यह फसलों की उगाई ऊंचाई अंदाजन चार पाँच फीट की बताई जा रही है। प्रगतिशील किसान लोकेश साबड़े ने बताया कि चार से पाँच एकड़ में तुअर और कपास की पूरी फसल चौपट होने की बात कही। कन्हान नदी के महापूर के पानी खेतों में घुसने से लाखों रुपयों की फसलों का नुकसान हुआ है, जिससे किसान फिर खाई में आने की आशंका जताई जा रही है। कन्हान नदी के महापूर घटना पश्चात किसानों ने फसलों की नुकसान भरपाई मिलने की शासन की ओर मांग की। INBCN NEWS के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजबी की रिपोर्ट।